हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अपनी लाइफ और अपनी स्टडी दोनों एंजॉय कर रहे होगे। तो आइए आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम करेंगे लेसन इलेवन चिड़िया रानी के क्वेश्चन आंसर। लास्ट वीडियो में हमने चिड़िया रानी पोएम राइम को पढ़ा था। तो क्या आप सभी रेडी हो क्वेश्चन आंसर करने के लिए? तो फास्ट फास्ट से अपने बुक को ओपन कीजिए और मेरे साथ साथ क्वेश्चन आंसर करना स्टार्ट कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? प्रश्नों के उत्तर लिखिए। आंसर द क्वेश्चंस। चिड़िया उड़कर कहाँ कहाँ जाती है? मीन्स चिड़िया बर्ड फ्लाई कर कर कहाँ कहाँ जाती है? तो आंसर आप क्या लिखोगे? चिड़िया उड़कर चाँद, समुद्र और दूर देश जाती है। आपने पोएम में पढ़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिड़िया कहाँ रहती है? आप बताओ चिड़िया कहाँ रहती है? आपने कहाँ देखा है चिड़िया का घर? तो आंसर होगा चिड़िया घोंसले में रहती है। घोंसले का मतलब होता है नेस्ट। और जब भी आप आंसर इन करोगे तो पूर्ण विराम यानी फुल स्टॉप दोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप चिड़िया से क्या सीख सकते हैं? तो आप क्या सीखते हो मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। मैंने यहाँ लिखा है, हमें भी चिड़िया जैसे मेहनती बनना चाहिए और हर मुश्किल का सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए। आपने देखा होगा ना, चिड़िया कितनी छोटी सी होती है, बट वो बारिश में भी, बहुत ज्यादा धूप में भी दूर दूर तक उड़ती रहती है और खाना ढूंढ कर अपने लिए और अपने बच्चों के लिए लाती है। वो कभी भी घबराती नहीं है, थकती नहीं है। तो इसलिए मैंने लिखा है, हमें चिड़िया जैसे मेहनती बनना चाहिए और हर मुश्किल का सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए। मैंने आपको बताया है पहले भी कि जो कविता लिखती है उसे हम क्या बोलते हैं? कवित्री। कवित्री हम कैसे लिखते हैं? यहाँ देखिए आपके बुक में लिखा हुआ है क व य पे इक की मात्रा, ये त्र पे ई की मात्रा, थ्री, कवित्री। और जो बॉय कविता लिखते हैं उसे हम बोलते हैं कवि। आइए अब हम नेक्स्ट पेज पे जाते हैं। कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। कंप्लीट द पोएम. जब तुम जाती दूर आकाश, क्या जाती चंदा के पास, सागर तट जब तुम जाती हो, किससे मिलकर तुम आती हो। तो पोएम कंप्लीट करने के लिए आपको पोएम याद भी होनी चाहिए ना, तो आप पोएम को याद करोगे या आप खेलते खेलते भी कर सकते हो, तो ही आप इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हो। नेक्स्ट है, पढ़िए, समझिए और याद कीजिए। रीड, अंडरस्टैंड एंड लर्न। तो यहाँ पे एक वर्ड है और उसे हम और किस नाम से पुकारते हैं वो लिखना है। जैसे आपके भी बहुत सारे नाम होते हैं ना, आपका स्कूल नेम अलग होता है, निक नेम अलग होता है, आपके पेरेंट्स आपको प्यार से कुछ और बुलाते हैं, आपके ग्रैंड पेरेंट्स आपको कुछ और बुलाते हैं, कुछ और नाम से बुलाते हैं। वैसे ही चिड़िया के भी और नाम होते हैं। तो चिड़िया के कौन कौन से नाम होते हैं? चिड़िया को हम खग भी बोलते हैं एंड पक्षी भी बोलते हैं। सागर को हम समुद्र बोलते हैं और सिंधु भी बोलते हैं।
आकाश को हम बोलते हैं नभ और आसमान। चंदा को हम बोलते हैं चाँद और चंद्रमा। यहाँ देखिए इन सबके पिक्चर भी दिए हुए हैं, चिड़िया, बर्ड, सागर, सी, आकाश का पिक्चर दिया हुआ है, स्काई और चंदा का पिक्चर, मून का दिया, मून का पिक्चर दिया हुआ है। नेक्स्ट है समझिए और लिखिए, अंडरस्टैंड एंड राइट। तो यहाँ पे देखिए सुंदर लिखा हुआ है। सुंदर को हम हाफ नौ भी दे के लिख सकते हैं और स पे उ की मात्रा सु, और यहाँ पे हम डॉट दे के भी लिख सकते हैं सुंदर। तो ये दोनों ही राइट हैं, कोई भी रॉन्ग नहीं है। रंग को हम ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। रंग मीन्स कलर और सुंदर मीन्स ब्यूटीफुल। अब आप लिखिए, तो आपको लिखना है। फर्स्ट वर्ड है पंख, तो पंख को आप ऐसे भी लिख सकते हो। नेक्स्ट है चंदा, तो चंदा को आप हाफ न देकर भी लिख सकते हो और डॉट देकर भी लिख सकते हो, दोनों ही राइट है। नेक्स्ट है संग, संग का मतलब होता है साथ। एंड लंदन, तो लंदन को आप ऐसे भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हो। तो आप ये पढ़ोगे, प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट है अर्थ लिखिए। अर्थ का मतलब होता है मीनिंग, तो राइट द मीनिंग्स। संग का मतलब क्या होता है? साथ, विथ। नेक्स्ट है सागर तट। सागर तट का मतलब क्या होता है? सागर का किनारा, सी शोर। आकाश का मतलब होता है आसमान। एंड दिन भर का मतलब होता है पूरे दिन, मीन्स फुल डे। तो ये सारे आपको याद करने होंगे, तभी ही आप एग्जाम में फुल मार्क्स पाओगे, है ना। आई होप आप सबने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो रेडी हो आप सब? नेक्स्ट है भाषा बोध। श, कैसे मैं बोल रही हूँ इसे, श और स वाले शब्द जोर जोर से पढ़िए और अंतर समझिए। Read aloud the words with श, स sounds and understand the difference. तो इसे हम बोलते हैं श। श, यहाँ पे आपका जो टंग है वो ऊपर टच करेगा और इसे हम बोलते हैं स। स, यहाँ पे आपका टंग आपका आपके टीथ के बैक साइड को टच करता है। तो आप भी मेरे साथ बोल के देखिए, रिपीट कीजिए। रेडी? श, स। तो आइए अब हम इन शब्दों को पढ़ते हैं। देश, देश मीन्स कंट्री। आप किस देश में रहते हो? भारत देश में। काश, काश। आकाश, रिपीट कीजिए मेरे साथ, आकाश। बारिश, बारिश। नेक्स्ट क्या है? स, संग। पास, पास मीन्स नियर। सागर। बरसा, बरसा कैसे पढ़ेंगे हम इसे? बरसा। तो इस तरह आपको पढ़ पढ़ कर प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि अगर आपको हिंदी जानना है, अच्छे से समझना है, तो आपको हिंदी रीडिंग और राइटिंग दोनों की प्रैक्टिस करनी होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पढ़िए, समझिए और लिखिए। रीड, अंडरस्टैंड एंड राइट। तो यहाँ पे कुछ वर्ड दिए हुए हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ डॉट, इसे हम क्या बोलते हैं? अनुस्वार। और ये क्या है? चंद्र बिंदु। हम इसे चंद्र बिंदु क्यों बोलते हैं? तो आप अगर ध्यान से देखोगे तो ये चाँद के जैसे है इसका शेप, इसलिए हम इसे चंद्र बिंदु बोलते हैं। तो फर्स्ट वर्ड क्या है यहाँ पे? चंदा। तो आपको इसे लिखना है और साथ साथ पढ़ना भी है। चंदा। नेक्स्ट है पंख, संग, लंदन, ठंड, रंग। रंग मीन्स कलर। नेक्स्ट है कहाँ, क ह पे आ की मात्रा चंद्र बिंदु, कहाँ मीन्स वेयर, चाँद, गाँव, गाँव मीन्स विलेज, सांप, सांप मीन्स स्नेक, आंख, आंख मीन्स आईज, आंधी। तो इस तरह आपको लिखना है, रीड भी करना है और राइट भी करना है। नेक्स्ट है वाचन कौशल का विकास। तरह तरह के पशुओं और पक्षियों की आवाजें निकालिए और कक्षा में सुनाइए। कक्षा मीन्स क्लास। तो ये आप सीख सकते हो और अपने नेट से भी सीख सकते हो और आप अपने अगल बगल पशु पक्षियों को देख सकते हो वो कैसे बोलते हैं और फिर उसे कॉपी करो अपने फ्रेंड्स के साथ। ये एक आप गेम के जैसे खेल सकते हो। आई होप आपने यहाँ तक कर लिया है। आइए हम फटाफट से नेक्स्ट पेज की ओर बढ़ते हैं। कुछ नया करें। नीचे दिए चित्र को ध्यान से देखिए, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। Look at the picture carefully, write the correct word from the box in each sentence. तो यहाँ पे आप पिक्चर देखिए, यहाँ पे क्या है? बर्ड्स हैं। बर्ड्स क्या कर रहे हैं? दाना चुग रहे हैं। और यहाँ पे वाटर रखा हुआ है, पानी रखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ शब्द दिए हुए हैं, ये शब्द आपको सिलेक्ट कर कर सही सेंटेंस बनाने हैं। तो फर्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है, मेरे घर के पास एक पेड़ है। पेड़ मीन्स ट्री। उस पर बहुत सारी चिड़िया रहती हैं। तो यहाँ से आप एक वर्ड को लोगे चिड़िया और यहाँ लिखोगे उस पर बहुत सारी पेड़ रहती हैं तो नहीं होगा ना, पानी रहती है नहीं होगा, पेड़ पर पानी तो नहीं रहता, अच्छा भी नहीं होगा, दाना भी नहीं होगा। तो करेक्ट क्या होगा? चिड़िया। सुबह सुबह चिड़िया आकर चुगती है। तो चिड़िया क्या चुगती है? पानी? नो, ये तो रॉन्ग है। क्या चुगती है चिड़िया? दाना। और डैश पीती हैं। तो चिड़िया क्या पीती हैं? अच्छा पीती हैं? नो, क्या पीती है? पानी। तो आप यहाँ पे लिखोगे पानी।
लास्ट सेंटेंस क्या होगा? मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि अभी तो बस अच्छा वर्ड ही रह गया है, तो हम यहाँ लिखेंगे मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह मैंने करेक्ट वर्ड को चूज किया है और करेक्ट सेंटेंस बनाया है। आपको भी ऐसे ही करना है। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट है तो मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछिए। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू लेसन के साथ। Bye bye.